नमस्कार, Desh TV के खास कार्यक्रम khaas baat में आपका स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपके बीच एक शख्सियत को लेकर आते हैं। तो आज हमारी शख्सियत है वर्षा तिवारी। वर्षा तिवारी जी, सबसे पहली बात तो यह है कि इन्होंने योगा के ऊपर पूरा अपना ध्यान केंद्रित किया है और आज ये गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं और साथ ही केंद्रीय विद्यालय में एक टीचर भी हैं। तो आज हम इनसे जानते हैं कि योगा क्या होता है और योग से क्या फ़ायदे हैं और किस तरह से योग को और जागरूक करने के लिए क्या पहल की जा रही है। तो वर्षा जी, सबसे पहले Desh TV की ओर से आपको नमस्कार।
नमस्कार।
हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि आप एक योग शिक्षक हैं और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी है सामने, तो अब योग क्या होता है और किस तरह से इसे लोगों को अंगीकार करना चाहिए?
जी जी। सबसे पहले मैं अ, लोगों के बीच में जो मीथ है कि लोग समझते हैं कि योग सिर्फ एक बीमारी को ठीक करने का एक ज़रिया है, तो मैं सबका डाउट क्लियर करना चाहूँगी कि योग सिर्फ बीमारी ठीक करने का ज़रिया नहीं है। योग आपको जीवन जीने की कला सिखाता है। योग सिखाता है कि आप अपने किसी भी काम को परफेक्ट रूप से कैसे कर सकते हैं। आज हम देखते हैं कि सब तरफ तनाव, मानसिक रूप से सभी रोग ग्रसित हैं, किसी को कोई बीमारी हो रही है, कोई भी किसी को बाल झड़ने का प्रॉब्लम है बच्चों से लेके किसी को हाइट की प्रॉब्लम, जो भी आपको परेशानियां हैं, मुझे लगता है कि योग से ही वो सब चीज़ आपको आप दूर कर सकते हैं। इसीलिए योग आज की डेट में सबको करना चाहिए। और चूँकि कल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, 2015 से हम ये मनाने जा मनाते जा रहे हैं, तो जब हमारे प्रधानमंत्री इस चीज़ को मान चुके हैं और पूरा संसार, पूरा विश्व इस चीज़ को मानता है, तो हमें तो इस चीज़ का पालन करना ही चाहिए।
तो योग जो होता है, एक माना जाता है ये आध्यात्मिक था, भारत इसे पहले आध्यात्मिक के हिसाब से मानता था, आज इसे पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये माना जा रहा है।
जी जी।
तो क्या लगता है कि ये आध्यात्म से है या फिर और कुछ इसमें जुड़ा हुआ है?
एक्चुअली देखिए, ये है कि योग का इतिहास मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी ब्रीफ में कि आ, समय के साथ पहले ये जो हमारा योग है, ये हमारा प्राचीन भारत से हमें लिया गया है। काफ़ी कई साल पहले ऐसा बोला जाता है कि भगवान शिव जी ने जो सप्त ऋषि थे उनको योग के बारे में ज्ञान दिया था और उन सप्त ऋषियों ने पूरे ज्ञान को संसार में फैलाया था। इसकी इसका जो प्रमाण है, जो मोहनजोदड़ो का हड़प्पा की खुदाई हुई है, उसमें भी कुछ प्रमाण मिले हुए हैं, जिसमें कुछ अवशेष मिले हैं, योग से रिलेटेड पोस्चर्स मिले हैं, तो वो साबित करता है कि योग वास्तव में प्राचीन भारत से ही लिया गया है। Then क्या हुआ कि महर्षि पतंजलि जी आए। पतंजलि जी ने अष्टांग योग हमको बताया, जो कि मैं बताना चाहूँगी, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। इन आठों का जब हम पालन कर लेंगे तो मनुष्य का जीवन स्वर्ग में, जो बोला जाता है कि स्वर्ग में चला जाएगा, उसे मोक्ष की प्राप्ति आराम से हो जाती है। उसके बाद आ, हमारी आ, रामदेव बाबा जी आए। रामदेव बाबा जी ने क्या किया कि लोग उस चीज़ को, योग को पूरी तरीके से भूल चुके थे। रामदेव बाबा जी ने जो अष्टांग योग थे महर्षि पतंजलि के, उसमें से दो चीज़ों को, आसन और प्राणायाम में काफ़ी जोर दिया, क्योंकि आज देखते हैं कि आज की डेट में बीमारियां बहुत, लोग बीमारी से ही ग्रसित है। हर जगह आप जिस घर में जाएंगे, हर घर में मैं मानती हूँ कि किसी न किसी एक बन, एक व्यक्ति को तो उस परिवार में बीमारी से ग्रसित होते ही हैं। तो रामदेव बाबा जी ने इसे फैलाने का काम किया, आसन और प्राणायाम पर जोर देते हुए। उसके बाद हमारे प्रधानमंत्री जी 2014 में जब प्रधानमंत्री बने, वो तो बचपन से ये योग करते आ रहे हैं, तो उनका बड़ा बड़ा बहुत बड़ा योगदान रहा है इसे अंतर्राष्ट्रीय लेवल में आ, साबित करने का। तो आध्यात्मिक तो है ही है, साथ साथ ये वैज्ञानिक रूप से भी अब प्रूफ हुआ है, क्योंकि वैज्ञानिकों ने बहुत सारे पेशेंट लेके उनका बीपी और शुगर का चेकअप किया था। फिर एक महीने बाद उनका जब फिर से एक महीने तक उनको योग कराया, योग कराने के बाद जब एक महीने बाद उनका शोध किया गया तो उसमें पता चला कि योग करने से उनके शरीर में काफ़ी जो बीपी शुगर है वो नॉर्मल हो चुका है। तो ये साइंटिफिक रूप से भी प्रूफ है।
तो अब जैसे आप बोल रहे हैं कि ये साइंटिफिक रूप से प्रूफ है, तो क्या हर रोग के लिए अलग-अलग योग होता है?
कुछ योग होते हैं जो पर्टिकुलर, वैसे आप योग करते हैं तो हम पूरे तरीके से फिट हो जाते हैं, जो भी शरीर में प्रॉब्लम रहती है वो पूरे तरीके से हम ठीक हो जाते हैं। बट किसी को अगर थायराइड की प्रॉब्लम है तो उसके लिए कुछ आसन है, भुजंग आसन होता है, सर्वांग आसन होता है, उज्जयी प्राणायाम होता है, ऐसे कुछ पर्टिकुलर डिस्क्राइब्ड हैं। ठीक है, किसी को शुगर की प्रॉब्लम है तो उसके लिए मंडूकासन होता है, किसी को हाई बीपी का प्रॉब्लम है तो उसके लिए प्राणायाम उनको करना चाहिए।
तो अच्छा, जैसे कि आप बताएं कि अलग-अलग बीमारियों के लिए होता है, सब चीज़ है, तो उसमें योग जो आम आदमी जो रहता है आम जीवन में, कौन सा योग ऐसा करना चाहिए जो, अ, क्योंकि आज का जो समय है किसी के पास समय की सबसे बड़ी कमी है, समय की कमी, तो उन अ, काम करते वक्त योग भी कभी हो सकता है क्या?
जी। जी जी। जी जी। काम करते समय आपको जब आ, काम के बीच में थोड़ा रिलैक्स, जैसे ऑफिस वर्क वाले हैं वो अगर चेयर में बैठे बैठे भी प्राणायाम कर सकते हैं, अनुलोम विलोम प्राणायाम कर सकते हैं। देखिए कोई भी पाँच मिनट तो सबके पास टाइम होता है, तो उसमें आप प्राणायाम कर सकते हैं चेयर में बैठे बैठे। खाना खा लिए तो चेयर में बैठे बैठे वज्रासन कर सकते हैं।
हम्म।
कुछ हल्के फुल्के हाथ के मूवमेंट रहते हैं जो मैं करके दिखाना चाहती हूँ।
हम्म, हाँ।
जैसे ये हाथ यहाँ रख के, किसी को शोल्डर के बहुत प्रॉब्लम रहता है, शोल्डर पेन का, तो उसके लिए आप हाथ ये करके थोड़ा थोड़ा स्ट्रेचिंग, ब्रीदिंग के साथ में, नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ में हल्का हल्का स्ट्रेचिंग कीजिए, रिलैक्स, इनहेल, एक्सहेल।
जी। हम्म। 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 हम्म।
ये आपको काफ़ी तरह से फिट रखेगा।
हम्म।
हल्का हल्का हाथों को लेके थोड़ा सा स्ट्रेचिंग कर लीजिए ताड़ासन का।
हम्म।
इस तरीके से आप छोटे छोटे कुछ सूक्ष्म व्यायाम आते हैं, पैरों को आप मूवमेंट कर सकते हैं बैठे बैठे, ये आप सभी को करना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो इस तरह से जैसे आसन का जो योग अ, जो लोग कर रहे हैं, उसमें पहले जो देखा जाता था कि लोग बहुत कम रुझान था, अब धीरे-धीरे रुझान बढ़ने लगा है।
जी जी।
क्या कारण लगता है कि ये रुझान क्यों?
जी जी।
क्या रोग के प्रति लोग अ, आकृष्ट हो रहे हैं या डर के कारण, क्या कारण क्या है?
इसका सबसे पहले कारण तो ये है कि जब से ये अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है तो लोग सबसे ज़्यादा जागरूक हुए हैं और हमारी जो ये सभ्यता है इसको हम भूल गए थे, लेकिन इसको पाश्चात्य पाश्चात्य जो सभ्यता है वो इसका पालन बखूबी कर रही थी।
जी। हम्म।
हमारे हम भारतीय कहीं पे भी योगा करने में हमको हेजिटेशन होता है, हम झिझक करते हैं, बट आप जब विदेश जाएंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ के बच्चे बड़े रोड पे जहाँ उनको जगह मिला वहाँ पे वो बेझिझक होकर ये करते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि हमारी संस्कृति कहीं उनसे भी प्रभावित हुई है, क्योंकि हमको हमें आदत हो गई है कि पाश्चात्य संस्कृति को कैसे लिया जाए, है ना।
हम्म। हम्म, हम्म।
और इसमें सबसे ज़्यादा तो प्रधानमंत्री जी का ही योगदान है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म। तो और दूसरी बात ये था कि जैसे रामदेव बाबा जी जब से योग के प्रति जैसे जब आए हैं तो देखा जा रहा है कि धीरे-धीरे लोगों में बहुत ज़्यादा एक जागरूकता जो आई है, तो क्या लगता है इसमें पुरुषों और महिलाओं में कितनी जागरूकता ज़्यादा है?
जी। दोनों में मुझे लगता है कि इक्वल ही बराबर की जागरूकता है, क्योंकि जब हमको जब तक कोई प्रॉब्लम आती नहीं है तब तक हमें किसी चीज़ की कीमत समझ में नहीं आती, उसका जो इम्पोर्टेंस है वो समझ में नहीं आता।
हम्म।
आज लोगों को जैसे जैसे बीमारियां घेरते जा रही हैं, देखिएगा आज कम हाई कम एज में बच्चे का मोटापा इतना ज़्यादा बढ़ जा रहा है कि पहले जो शुगर 40 साल के बाद होता था, आज किसी भी साल के बच्चे को शुगर हो जाता है, छोटे बच्चे को भी हो जाता है। हार्ट अटैक की प्रॉब्लम एक एज के बाद होता था, आज 20 साल के लड़के को भी हार्ट अटैक हो जाती है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं, हमारा ये जो हमारा खान पान जो अस्त व्यस्त है, दिनचर्या हमारी अस्त व्यस्त है, तो इन सब के कारण ये है।
हम्म।
तो इन सबको ठीक करने के लिए बोली ना, जब बीमारी आता है, जान से प्यारा तो कुछ होता नहीं है, तो लोग तब जागरूक हो रहे हैं कि रामदेव बाबा जी का देखते जा रहे हैं कि वो जो बताते हैं टीवी में, उनको तो उनसे वाकई में बहुत फ़ायदा होता है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैं सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि सबको दिन में कम से कम, ज़्यादा नहीं तो पंद्रह मिनट तो अपने लिए खुद के लिए निकालना चाहिए योग के लिए।
जैसे आपने बोला कि खान पान को लेकर सबसे ज़्यादा देखा जाता है आज के समय में खान पान का किसी के पास भी सही संतुलन नहीं है, तो उस संतुलन को यदि हमको बनाए रखना है तो खासकर कौन सा योग या यदि बता पाएँ
जी जी। जी। जो मेरा पर्सनल अनुभव रहा है कि मुझे पहले बाहर की चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती थी, फास्ट फूड खाना, ये खाना।
हम्म।
तो जब आप योग करते हैं, तो योग करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो आपका मन जो है वो शांत होने लगता है। तो आपके जो अंदर है एक सात्विकता का विचार होता है, पॉजिटिविटी का विचार होता है। मीन्स आपको निगेटिव चीज़ें जल्दी अट्रैक्ट नहीं करती।
हम्म।
तो आपके खान पान में कहीं ना कहीं उस चीज़ का प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
आपका जब माइंड ऐसा सेटअप रहता है कि आपको जब तेल तली हुई चीज़ें दिखेंगी तो आपका ध्यान उधर नहीं जाएगा, आपको अंदर से इच्छा होगी कि आपको फल फूल खाया जाए, ये जाया जाए। तो योग का ये चमत्कारी एक वरदान है।
आप जैसे अ, खुद योग शिक्षक हैं, केंद्रीय विद्यालय में हैं, तो वहाँ स्कूल के जो बच्चे हैं उनको किस तरह से जागरूक किया जाता है, क्योंकि छोटे बच्चे रहते हैं, तो क्या उनको जागरूक इस तरह से करते हैं ताकि वो आगे तक भी ये पूरा अंगीकार करता रहे?
जी, जी। जी, जी। स्कूलों में सबसे पहले तो कंपटीशन करवाया जाता है, क्योंकि बच्चों के बीच में जब प्रतियोगिता कराया जाता है तो बच्चे ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं कि हमें पार्टिसिपेट करना है, हमें कंपटीशन में फर्स्ट सेकंड आना, जो भी प्राइजेज लेना है।
और बच्चों के स्कूल में मैंने जो ऑब्जर्व किया, सारी यही प्रॉब्लम लेके आते हैं कि किसी को आजकल सुंदर दिखने का हर किसी को शौक लगता है, सबको लगता है कि हमारे पास अच्छी एक पर्सनालिटी हो, हम फिट रहें हर जगह से।
हम्म। हम्म।
तो अगर लड़के रहते हैं तो वो आते हैं कि मैम मुझे अपनी बॉडी बनानी है तो मैं कैसे करूँ, मुझे अपनी बॉडी बनानी है।
हम्म।
कुछ बच्चियाँ आती हैं कि मैम पिंपल्स हो गया है तो उसे हम कैसे ठीक करें, मैम बाल झड़ रहे हैं, बाल सफ़ेद हो रहे हैं, हाइट नहीं बढ़ रही है, मोटापा आ गया है, तो ये सब चीज़ें लेके बच्चे आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस ज़रिए क्या है ना, उनको आ, किसी एक्ट्रेस का एग्जाम्पल देके, क्योंकि आज के डेट में अगर बच्चों को हम जल्दी से पुरानी चीज़ों में लेके जाएंगे तो वो उतनी जल्दी अट्रैक्ट नहीं हो जाएंगे।
हम्म, हम्म।
समय के साथ हमको उनको उस रूप में ही उनको सिखाना पड़ेगा आज के समय में रहते हुए।
हम्म।
तो मैं उनको इस तरीके से सिखाती हूँ, उनको अच्छे अच्छे क्रिकेटर जो भी हमारे जो प्रसिद्ध हैं उनका एग्जाम्पल देके।
हम्म। तो उनमें कितना एक एक्टिवनेस कितना दिखाई देता है?
सर एक्टिवनेस बहुत दिखाई देता है, बच्चों के बीच में बहुत ज़्यादा इस चीज़ का प्रभाव पड़ा है। आज छोटे से छोटे लेके इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे तक मुझसे आके योग के बारे में पूछते हैं और सभी घर में अब करना स्टार्ट कर दिए हैं।
जब हम स्कूल पढ़ते थे उस समय एक पीटी हुआ करता था, तो आज वो पीटी और योग में क्या अंतर क्या है या किस तरह से उसे आगे किया गया है उस?
जी जी। पीटी आज भी होता है स्कूलों में तो, बट पीटी में क्या होता है कि हम फिजिकली तो हम ध्यान देते हैं, बट जो बोलना चाहिए ब्रीदिंग के साथ कोई चीज़ किया नहीं जाता। जो पीटी में आप जो एक्सरसाइज करते हैं वही एक्सरसाइज आप आसन योग में भी करते हैं आसनों के रूप में, बट आसन जब करते हैं तो वो ब्रीदिंग के साथ होता है, इनहेल एक्सहेल, जो कि हमें शारीरिक रूप से तो फिट करता है, मानसिक रूप से भी हमको फिट रखता है, जो कि आज के लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
तो पीटी में ये बस चीज़ का डिफरेंस है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
और मुझे लगता है कि जो पीटी टीचर भी होते हैं, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं अपनी दिनचर्या में योग को लाती हैं, क्योंकि आ, जो हम एक्सरसाइज करके जो हमारे एनर्जी वेस्ट हो जाती है ना, तो एक्सरसाइज करने के बाद जब प्राणायाम करते हैं तो वो एनर्जी हमको रिकवर हो जाती है।
हम्म, हम्म। अच्छा। तो ये प्राणायाम जो शब्द है, क्योंकि देखा जाता है ये आसन योगासन में प्राणायाम का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, तो ये प्राणायाम कितना लाभकारी होता है ये शरीर के लिए खासकर?
जी जी। आप किसी भी बीमारी को आसनों के माध्यम से जितने टाइम में ठीक कर पाएंगे, प्राणायाम के माध्यम से आप उस बीमारी को काफ़ी जल्दी रिलीफ कर सकते हैं। क्योंकि प्राणायाम में बोला ही गया है कि श्वासों का कंट्रोल, हमारी हर चीज़ें क्या होता है देखिए, जब हम नॉर्मल ब्रीदिंग करते हैं, श्वास तो सब लेते हैं, सब सोचते हैं कि प्राणायाम में भी श्वास लिया जाता है, ऐसे भी श्वास लिया जाता है।
हम्म।
हम प्राणायाम श्वास नॉर्मल लेते हैं तो हमारा ध्यान नहीं रहता, हम तो जीने के लिए लेते हैं।
हम्म।
लेकिन जब हम प्राणायाम के थ्रू श्वास लेते हैं तो हमारा पूरा ध्यान हमारा श्वास लेने में, श्वास छोड़ने में रहता है। इससे क्या होता है कि हमारी एकाग्रता बढ़ती है।
तो ये प्राणायाम बता पाएंगे कि किस तरह से होता है यहाँ?
प्राणायाम तो आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है।
हम्म।
उसमें से आपको अल्टरनेट डेज में करना चाहिए। मैं कुछ प्राणायाम बताती हूँ, जो कि अनुलोम विलोम तो आप सबको पता है।
हम्म।
अनुलोम विलोम के लिए आपको करना है,
हम्म।
आपको अपना अंगूठा राइट साइड पे और एक उंगली यहाँ लेफ्ट साइड पे, ठीक है। ये जो हमारी दो उंगलियां हैं इसे यहाँ पे सेंटर पॉइंट पे रखा जाता है, ठीक है। इसका कनेक्शन ये है कि जहाँ पे टीका लगाते हैं वहाँ पे एक नाड़ी खिंची हुई है, नस खिंची हुई है, जो किसका जिसका कनेक्शन हमारे ब्रेन से है। जब ये पॉइंट पुश करते हैं तो वो हमारा एक्यूप्रेशर का काम करता है, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, आंख बंद करके बड़े ही प्यार से लंबी और गहरी श्वास अपने लेफ्ट साइड से, लेफ्ट होल से लेना है। थोड़ी देर रोक के रखिए, लेफ्ट होल को लॉक कर लीजिए, राइट होल से श्वासों को बाहर निकालना है। फिर राइट से ही श्वास लेते हुए लेफ्ट से श्वास बाहर निकालना है। ये प्रोसेस आपको बड़े ही आराम से कंटिन्यूअसली करना है, कम से कम पाँच मिनट, तब जाके आपको ये फ़ायदा देगा। कुछ लोग श्वास बहुत गंदे से लेते हैं, जैसे मैं बताना चाहती हूँ, ठीक है, जोर लगा के इस तरीके से। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस तरीके से श्वास बिल्कुल मत लीजिए, क्योंकि ये आपको फ़ायदे की जगह में नुकसान पहुँचा सकता है।
हम्म। अच्छा।
जब आप प्राणायाम करें तो बड़े ही आराम से और प्यार से श्वास लीजिए, लंबी और गहरी।
हम्म, हम्म। मतलब ये योगासन में भी एक नियम का भी पालन करना रहता है।
जी जी, योगासन में नियम का पालन करना चाहते हैं। जो महर्षि पतंजलि के जो अष्टांग योग हैं उसमें नियम पहले आता है, उसके बाद हम आसन तक पहुंचते हैं।
जी। हाँ। यदि हम नियम का पालन नहीं करते हैं तो उसमें शरीर में इफेक्ट भी आता है, साइड इफेक्ट अगर कुछ होता है इसका जो?
जी, साइड इफ़ेक्ट तो ऐसा नहीं है योगा से मुझे नहीं लगता कि साइड इफ़ेक्ट होता है करके, ठीक है, मुझे नहीं लगता कि साइड इफ़ेक्ट होता है, बट नियम के साथ करते हैं तो हमारे आ, हम एक डिसिप्लिन के रूप में काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारी जो दिनचर्या है, हमारा जो जीवन है, वो एक पॉजिटिव वे में, पॉजिटिव वे में चेंज होता है। तो किसी भी काम को बोला जाता है, आप पढ़ाई भी करें तो उसे नियम से कीजिए, खाना भी खा रहे तो नियम से खाइए, कोई भी काम है वो नियम से ही करना चाहिए।
योगासन में देखा जाता है कि क्या ये ज्ञानेंद्रियाँ जो होती हैं हमारे शरीर की, वो जाग जाती हैं, ऐसा भी सुनाई आता है।
जी। जी जी बिल्कुल। आसन करते हैं तो आसन करने के बाद आप प्राणायाम में आते हैं, उसके बाद आप जब धारणा ध्यान में लगते हैं तो आप हमारी जो इंद्रियां हैं वो वाकई में खुलती हैं, हमारे अंदर एक अलग सी शक्ति जागृत हो जाती है, जिससे हम बोलना चाहिए कि साइकोलॉजिकल जो बोलते हैं ना, अगर आप योग में अगर रम जाते हैं तो आप जल्दी से किसी का चेहरा फेस देख के भी पहचान सकते हैं कि इनके मन में क्या चल रहा है, क्या ये सोच रहे हैं।
ये सर।
आप किसी, ये आपके अंदर क्षमता आ जाती है कि आप लोगों को पहचानने लग जाते हैं।
सबसे आखिरी में आप जो लोग हैं, जो आम दर्शक हैं, उनको क्या सजेशन क्या देना चाहेंगे, क्या उनको संदेश क्या देना चाहेंगे?
मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि आजकल सबसे पहले तो हम सभी लेट तक सोते हैं रात में, जो कि सबके लिए पॉसिबल नहीं है कि जल्दी सोना। तो आप जब भी लेट तक सोते हैं, आप जब भी सुबह उठते हैं, चाहे वो आठ बजे हो, नौ बजे हो, दस बजे हो, तो मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूँगी, जब भी आप सो के उठेंगे अपने दोनों हाथों को सबसे पहले तो यूँ रफ कर लीजिए और अपनी आँखों पे लगाइए। आँख पे लगा के आप थोड़ी देर अपने बारे में सोचा करिए। मैं भी जो बोलने जा रही हूँ, अगर आप इसको डेली पालन करते हैं तो वास्तविक रूप से कहीं ना कहीं आपके जीवन में एक
बदलाव लाए।
बदलाव ला देगा। तो आपको आँखों में अपने हाथों को लगा के आपको सोचना है कि आज आपको दिन भर में क्या करना है। आपको अपने आप से प्रॉमिस करना है कि आज मैं जो भी काम करूँगी उसे पूरी कुशलता से करूँगी, अपना हंड्रेड परसेंट दे के करूँगी। बिस्तर से उठ के सबसे पहले सभी को किचन में जाना चाहिए। आपको थोड़ा गुनगुना पानी लेना चाहिए, गुनगुना पानी नहीं आपको पी लेना चाहिए। उसके बाद आपको ताड़ासन करना चाहिए। ताड़ासन आपको कर लेना चाहिए। थोड़ा सा पाँच कदम आगे पीछे चल लीजिए, इतना आप कर लीजिए। उसके बाद आप फ्रेश होने के लिए जाइए। अगर आप डेली इतना काम करते हैं तो ये आपकी दिनचर्या में मोशन, क्योंकि हमारा सारी बीमारी हमको पेट से होती है, तो अगर सुबह आपकी दिनचर्या सबसे अच्छी, आपका पेट साफ हो गया, तो मुझे लगता है कि आपका पूरा दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। तो आप किसी भी टाइम उठ रहे हैं, समय नहीं है, कहीं पे ऑफिस में हैं, किसी भी जगह पे हैं, घर पे हैं, कहीं पे भी हैं, पाँच मिनट दस मिनट का समय निकाल के अपने लिए योग ज़रूर कीजिए।
तो आज हम चर्चा कर रहे थे योग शिक्षक वर्षा तिवारी जी से। उन्होंने योग से रोग को कैसे दूर किया जाए इसके बारे में पूरी जानकारी दी। तो दोस्तों आप भी योग कीजिए ताकि आप भी रोग मुक्त रहें। तो अगली कड़ी में फिर एक शख्सियत के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक दे हमें इजाज़त। नमस्कार।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.